हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को SAIL यानी कि steel authority of India limited और LIC Ltd के साथ में टोटल में 10 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है persistent systems limited. Persistent systems का जो शेयर प्राइस है 7970 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है फाइव इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के 5 शेयर्स हैं तो वो टोटल में 10 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। बेसिकली आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर 2 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। इन शॉर्ट आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स होंगे वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट है वो रहेगी ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च की और वहीं जो रिकॉर्ड डेट है वो रहने वाली है फर्स्ट ऑफ अप्रैल की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है अशोक लेलैंड लिमिटेड। अशोक लेलैंड का जो शेयर प्राइस है 166 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है 4.95 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में फोर रुपीज नाइन्टी फाइव पैसे का Dividend दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो थर्ड ऑफ अप्रैल की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Vesuvius India limited. Vesuvius India का जो शेयर प्राइस है 3433 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है 12.75 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में बारह रुपए पचहत्तर पैसे का Dividend दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो इलेवेंथ ऑफ अप्रैल की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Schaeffler India limited. Schaeffler India का जो शेयर प्राइस है 2944 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है 26 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 26 रुपए का Dividend दिया जाएगा। इसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट आएगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है हुडको लिमिटेड यानी कि housing and urban development corporation. हुडको का जो शेयर प्राइस है 175 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है 1.50 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में डेढ़ रुपए यानी कि एक रुपए पचास पैसे का Dividend दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है R E C limited. REC limited का जो शेयर प्राइस है four hundred and twenty five rupees के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है फोर पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में साढ़े चार रुपए यानी कि चार रुपए पचास पैसे का Dividend दिया जाएगा। इसको देने की भी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट सेम डे की रहेगी यानी कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Grover and Well India limited. Grover and Well India का जो शेयर प्राइस है वन हंड्रेड एंड सिक्सटी थ्री rupees के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस करके रखा है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ Bonus मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। इन शॉर्ट आप लोग ये भी कह सकते हैं आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस Bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी फिलहाल अपकमिंग में है। जैसे ही अनाउंसमेंट आएगा मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Visco trade associates. Visco trade associates का जो शेयर प्राइस है टू हंड्रेड एंड ट्वेंटी टू rupees के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे पांच पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को भी देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी फिलहाल अपकमिंग में है। आप लोग डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा because जैसे ही एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट आएगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है SAIL यानी कि steel authority of India limited. SAIL का जो शेयर प्राइस है वन हंड्रेड एंड थर्टी टू rupees के ऊपर में चल रहा है and steel authority of India limited की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे ईटी नाउ करके एक काफी जाना माना बिजनेस एनालिस्ट है and I am damn sure आप लोगों ने ईटी नाउ का तो नाम डेफिनेटली सुना होगा और ईटी नाउ की जो टीम है इसके अंदर काफी जाने माने रिसर्च एनालिस्ट और टेक्निकल एनालिस्ट जुड़े हुए हैं। अब ईटी नाउ ने जो है steel authority of India limited के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो वन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीस का दिया है। तो लगभग एक सौ रुपए से लेकर के 150 यानी कि डेढ़ सौ रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे ईटी now expect करके चल रहा है SAIL के शेयर के अंदर में। अब देखा जाए तो steel authority of India limited काफी जानी मानी, काफी दिग्गज कंपनी है। साथ ही साथ में एक पीएसयू यूनिट होने की वजह से गवर्नमेंट का बैकअप और ट्रस्ट यहाँ पे काफी ज्यादा बढ़ जाता है। साथ ही साथ में ईटी नाउ ने जो है यहाँ पे स्टॉप लॉस भी रिकमेंड किया है वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीस का, तो एक सौ बीस रुपए का स्टॉप लॉस देते हुए एक फुल फ्लेज्ड ब्रोकरेज कॉल जो है यहाँ पे ईटी नाउ ने प्रोवाइड करी है steel authority of India limited के शेयर के ऊपर में। अब SAIL इंडिया काफी जानी मानी, काफी दिग्गज कंपनी है, इसमें कोई डाउट नहीं है। एंड ये जो वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीस का टारगेट है ये आपका शॉर्ट टर्म का टारगेट रहने वाला है। अगर मार्केट साइडवेज रहते हैं या फिर मोमेंटम कम रहता है तो ज्यादा से ज्यादा ये टारगेट आपका मिड टर्म तक के लिए एक्सटेंड हो सकता है। बट ये जो टारगेट प्रोवाइड किया गया है काफी छोटे टाइम फ्रेम, एक शॉर्ट टर्म के व्यू से प्रोवाइड किया गया है। तो अगर आप लोग चाहें तो steel authority of India limited के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है LIC यानी कि life insurance corporation of India. LIC limited का जो शेयर प्राइस है नाइन हंड्रेड एंड टेन रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड LIC की तरफ से भी एक काफी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है, इवन शेयर मार्केट पे भी लिस्टेड है। तो इसी बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज जो है इंडिया के अंदर में कितना ज्यादा जाना माना और वेल रिप्यूटेड ब्रोकरेज फर्म है। अब आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने जो है LIC limited के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो वन थाउजेंड थर्टी रुपीस का दिया है। तो लगभग नौ सौ दस रुपए से लेकर के एक हजार तीस रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज एक्सपेक्ट करके चल रहा है life insurance corporation of India limited के शेयर के अंदर में। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं यहाँ पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने स्टॉप लॉस भी रिकमेंड किया है जो कि एट हंड्रेड एंड ट्वेंटी फोर रुपीस का रहेगा। तो आठ सौ चौबीस रुपए का स्टॉप लॉस देते हुए एक फुल फ्लेज्ड ब्रोकरेज कॉल जो है यहाँ पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की तरफ से दिया गया है LIC limited के शेयर के अंदर में। अब first of all LIC limited जो कंपनी है वो लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर के अंदर में काम करती है, जो कि बट ऑब्वियस सी बात है फ्यूचर के अंदर में हमें ग्रो करता हुआ देखने को मिलेगा ही मिलेगा। एंड सेकेंड चीज, LIC भी गवर्नमेंट बैक्ड है कहीं ना कहीं, एंड कहीं ना कहीं गवर्नमेंट का एक काफी अच्छा खासा कंट्रोल यहाँ पे LIC के ऊपर में मौजूद रहता है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए काफी अच्छी और सिक्योर इन्वेस्टमेंट यहाँ पे आपकी हो सकती है अगर आप अपना विजन मिड टर्म से लेकर लॉन्ग टर्म का रखते हैं। एंड ये जो वन थर्टी रुपीज का टारगेट है जो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने प्रोवाइड किया है ये आपका मिड टर्म के हिसाब से रहने वाला है। तो अगर आप लोग चाहें तो LIC limited के शेयर को भी आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। और LIC और SAIL के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेज करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उस स्टॉक को उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेज कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही 10 स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because FinoMedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.